नमस्कार किसान भाइयों किसान भाइयों, मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा नासिक मंडी के भाव के बारे में, क्योंकि दोस्तों नासिक मंडी का जो भविष्य है वो इस वीडियो में आपको सारी संपूर्ण जानकारी के साथ बताऊंगा, क्योंकि जो अब दीपावली के जो बाद क्या वास्तव में पंद्रह हज़ार से पार जो प्याज की कीमत है होगी या नहीं होगी, जो नासिक मंडी की जो फाइनल रिपोर्ट है वो हमारे पास आ चुकी है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं जो हंड्रेड परसेंट दीपावली के बाद हंड्रेड हंड्रेड परसेंट दोस्तों बहुत ही ज़्यादा जो तेज़ी है वो देखने को मिलेगी। तो दोस्तों इस वीडियो में आपको नासिक मंडी से रिलेटेड हर एक जानकारी मैं आपको लाइव प्रूफ करके साथ दिखाऊंगा। और दोस्तों आपसे अनुरोध है, अगर आप ही हमारी वीडियो बहुत ही पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में हम आपको एक लाइव प्रूफ के जरिए, एक रिपोर्ट के जरिए बताएंगे कि हाँ दीपावली के बाद जो प्याज है उनमें महंगाई आएगी। जैसे कि दोस्तों ये अपडेट है, ये न्यूज़ है, ये अभी अभी अपडेट होकर आई है पत्रिका जो भास्कर डॉट कॉम की जो अपडेट है, इस पर लिखा गया हुआ बारिश की वजह से चालीस फीसदी तक का जो स्टॉक है वो ख़राब हो चुका है। तो दोस्तों आगे की अपडेट में लिखा गया हुआ मीडिया रिपोर्ट में इस बात का जिक्र किया गया है कि बारिश में बारिश के कारण स्टॉक की गई जो फसल थी, जो ख़राब फसल थी, जो प्याज की जो थोक विक्रेताओं की जो कीमतें थीं, जो थोक विक्रेताओं की जो मिल रही, तो मीडिया के खबरों के अनुसार भारी बारिश के कारण रबी सीजन की करीब चालीस परसेंट, चालीस फीसदी जो प्याज खराब हो चुका है, चालीस परसेंट प्याज खराब हो चुका है सभी किसानों व्यापारियों का अधिक बारिश होने के कारण। और दोस्तों इसमें आगे अपडेट में लिखा गया हुआ है जिससे कीमतें बनी हुई हैं, जिससे आने वाले समय में और ही ज़्यादा कीमतें और ज़्यादा तेज़ी देखने के आसार हैं और ज़्यादा तेज़ी देखने को मिल सकते हैं। क्योंकि दोस्तों जैसे कि जब प्याज की बुआई होने के कारण भी पानी बरसता था तो उस समय बहुत सारे किसान भाइयों की जो खेत में बारिश पंद्रह दिन लेट हो पा रही थी, तो उसके कारण दोस्तों अभी तक जो माल है, प्याज मंडी का जो माल है, नासिक मंडी में अभी तक किसान भाइयों का जो माल है वो नहीं पहुंच रहा। तो उसके कारण दोस्तों किसान भाई भी परेशान हैं और आम व्यापारी, आम जनता भी परेशान है, क्योंकि बहुत ज़्यादा महंगाई देखने को मिल रही है और किसान भाइयों का जो माल है वो अभी मंडियों तक नहीं पहुँच पा रहा है। तो दोस्तों अब क्या हुआ, दिवाली के बाद जितने भी किसान भाई हैं वो अपना माल खोद कर माल को जितना भी प्याज है वो सारा का सारा मंडियों की तरफ ले जा रहे हैं और मंडियों की तरफ बहुत ही जल्द जैसे ही दिवाली आएगी सभी किसान भाइयों ने अपना जो स्टॉक है, जो प्याज का स्टॉक है वो तैयार कर लिया है मंडियों की तरफ ले जाने के लिए। तो दोस्तों बहुत ही जल्द जैसे ही दीपावली की छुट्टी होने के, दीपावली का जो अवकाश चल रहा है इसकी छुट्टी होने के बाद सभी किसान भाई अपने जो आवक है, जो प्याज की आवक है वो मंडियों में बहुत ही तेज़ी के साथ देखने को मिलेगी और जो प्याज के रेट है उनमें भी बहुत ही ज़्यादा तेज़ी देखने को मिलेगी।